Welcome to stock analysis with Akash friends मेरा नाम है आकाश और आज हम करने वाले टेक्निकल एनालिसिस DIXON TECHNOLOGIES का। बहुत गिरावट देखने मिल रहा है हमें। बहुत दिनों से देखेंगे इसके रीजंस क्या है और इम्पोर्टेंट लेवल्स भी देखने वाले हैं। अगर आपको आपने इसमें शॉर्ट टर्म या मिड टर्म के लिए इन्वेस्ट किया है तो ये वीडियो आपके लिए ही होने वाली है। और अगर आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स हो तो बिल्कुल कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा, मैं एक फंडामेंटल एनालिसिस भी करूँगा इसका, जिसमें हम एक इन डेप्थ एनालिसिस करेंगे, क्वांटिटेटिव एनालिसिस, क्वालिटेटिव एनालिसिस करेंगे स्टॉक का। चलिए बिना किसी देर के हम स्टार्ट करते हैं अपना टेक्निकल एनालिसिस। आ चुका हूँ मैं डेली टाइम फ्रेम में और डेली टाइम फ्रेम में आप देख सकते हैं एक ट्रायंगल पैटर्न बना था और उसके बाद कंटिन्यूअस गिरावट हो रही है। चलिए सबसे पहले मैं आपको रीजन बता दूं, अगर बस आप रीजन जानने के लिए आए हैं। उसके बाद हम डिस्कस करेंगे इंपॉर्टेंट लेवल्स क्या हो सकते हैं जिस पे आप इसे ट्रेड कर सकते हैं, एग्जिट कर सकते हैं या फिर होल्ड करके रख सकते हैं। चलिए देखिए यहाँ पे बना ट्रायंगल पैटर्न, यहाँ पे आई थी अर्निंग, अर्निंग्स बिल्कुल भी अच्छी नहीं थी फ्रेंड्स, इसलिए हमें गिरावट देखने मिली है। देखिए गिरावट भी क्यों देखने मिली इतनी बड़ी गिरावट, क्योंकि DIXON TECHNOLOGIES लास्ट ईयर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा था और स्टॉक हाई वैल्यूएशंस पे, अभी भी हाई वैल्यूएशंस पे, और जब कंटिन्यूस ऐसे ग्रोथ के बाद थोड़ी सी ग्रोथ हमें कम देखने को मिलती है तो इन्वेस्टर्स सीधा पुल आउट करना स्टार्ट कर दे पैसा। और जैसे कि मैंने बताया कि हाई वैल्यूएशंस पे आपको कम ग्रोथ दिखे, इतने अच्छे रिजल्ट देखने नहीं मिले तो आपको ऐसी गिरावट एक्सपेक्ट करनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं, रीजन मैंने बता दिया कि रिजल्ट्स इतने अच्छे नहीं थे और बहुत अच्छी ग्रोथ के बाद फिर ऐसी ग्रोथ देखना इन्वेस्टर्स को अच्छा नहीं लगता। तो अब देखते हैं इसके लेवल्स क्या क्या हो सकते हैं। देखिए सिमेट्रिकल ट्रायंगल का होता है ब्रेकडाउन, ब्रेकडाउन के बाद वापस एक इंपॉर्टेंट यहाँ पे लेवल्स था 4761, इसको भी सब ये सपोर्ट का भी ब्रेक कर दिया है स्टॉक ने और फिर आ चुका था यहाँ पे। ये बहुत बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट होने वाला। देखिए यहाँ पे रिजेक्शन, रिजेक्शन, फिर सपोर्ट, फिर अगेन रिजेक्शन और फिर इसको ब्रेक आउट देने के बाद स्टॉक गया था, हाई लगाया था ऑलमोस्ट 6249 का। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सपोर्ट होने वाला है स्टॉक को। यहाँ पे भी आप देख सकते हो कि स्टॉक ने थोड़ा सा यहाँ पे सपोर्ट लिया। विक्स देख सकते हो बड़े बड़े, ये बड़े विक्स क्लियरली एक्सप्लेन करते हैं जब भी इस लेवल पे स्टॉक आ रहा है तो इन्वेस्टर्स ट्रेडर्स इसे बाय कर रहे हैं और स्टॉक को ऊपर पुश कर रहे हैं। तो अभी बहुत इंपॉर्टेंट देखने वाला है जो ऊपर पुश करा गया है, क्या ये रिटेस्ट है जो वापस से रिटेस्ट करके नीचे ब्रेकडाउन दे देगा, या फिर हमें वापस एक अप ट्रेंड यहाँ पे एक सपोर्ट लेके स्टॉक हमें वापस एक अप ट्रेंड में जाते हुए देखने मिलेगा। देखिए लेवल्स में बता देता हूँ, अगर स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट ले लिया, आज भी आप देख सकते हो नीचे के लेवल से थोड़ी सी वीक बनी है, तो इसका मतलब वापस से थोड़ी सी बाइंग आई है इस लेवल पे। अगर स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट ले लिया और वापस अपवर्ड जर्नी स्टार्ट कर दी तो देखिए फर्स्ट लेवल होने वाला है 4647 का, और हमारा सिक्स सेकेंड टारगेट होने वाला है फाइव वन एट फाइव का। देखिए कंपनी ने एक रिजल्ट खराब दिया, इसका मतलब ये नहीं होता कि कंटिन्यूसली रिजल्ट खराब ही आएगा। कंपनी अच्छे डोमेन में और अच्छे तरह से काम कर रही है, तो फ्यूचर में बिल्कुल आपको वापस एक अप ट्रेंड देखने मिलेगा। चलिए अगर हमने ऊपर के साइड देख लिया, नीचे के साइड भी देख लेते हैं। अगर ये सपोर्ट ब्रेक हो जाता है तो बिल्कुल आपको लेवल्स देखने मिलने वाले हैं थ्री एट जीरो एट, बिल्कुल आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये लेवल्स भी अगर ब्रेक डाउन देखने मिल जाता है। बट अगेन मैं कहूँगा आप कुछ जल्दी मत कीजिए, अगर आपने इसे लिया है मिड टर्म के लिए या फिर शॉर्ट टर्म के लिए भी लिया तो आप थोड़ा होल्ड कीजिए, वेट कीजिए ब्रेकडाउन देने का। ब्रेक ब्रेकडाउन के बाद अगर आपके रिस्क से बाहर चले जाता है स्टॉक तो आपको एग्जिट कर देना चाहिए। अगेन मैं कह रहा हूँ ये शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर्स के लिए नहीं। अगर यहाँ पे ब्रेकडाउन दे देता है तो आप एग्जिट कर सकते हैं, बट अगेन आपके पास होल्डिंग कैपेसिटी आप होल्ड कर सकते हो स्टॉक को एक दो मंथ्स तक, तो आप होल्ड करके रख सकते हैं क्योंकि स्टॉक अच्छे पोटेंशियल का है, यहाँ से वापस हमें बाइंग देखने मिल सकती है। तो फ्रेंड्स मैं वापस से एक बार एक बार समराइज कर देता हूँ अगर क्या करना चाहिए आपको। अगर स्टॉक ने यहाँ पे सपोर्ट ले लिया तो बिल्कुल आप इसे होल्ड करके रख सकते हैं और इसमें वापस से थोड़ा सा इन्वेस्ट कर सकते हैं इस लेवल्स के अगर सपोर्ट ले लिया। अगर ब्रेक डाउन दे दिया तो आपको यहाँ पे थोड़ा सा लॉस बुक कर सकते हो, बट अगर आपके पास होल्डिंग कैपेसिटी आप होल्ड कर सकते हो तो इसे होल्ड करके रख सकते हो क्योंकि वापस से स्टॉक अच्छे क्वालिटी का है, आपको वापस से फ्यूचर में अच्छे रिटर्न्स देखने मिलेंगे। तो फ्रेंड्स ये था मेरा टेक्निकल एनालिसिस। अगर आपको अच्छा लगा तो सब्सक्राइब, लाइक और कमेंट कर दीजिएगा। और अगर आपको इस स्टॉक का फंडामेंटल एनालिसिस भी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता दीजिए। Thank you friends and God bless you all.